जहानारा यमुना के किनारे शाही महल का त्रिश्य महल में सन्नाता है पत्य से तोपों की गड़गडा हट और ज़नका सुनाई दे रही है शाह जहां मसनत के सहारे मेता है एक दासी दवा का पात लिए खड़ी है शाह जहां चिंतित है तोपों की आवाज से कभी-कभी चौप पड़ता है नहीं, नहीं क्या वह ऐसा करेगा? क्या हमको तक्त ताहुस से निराश हो जाना चाहिए? हाँ, अवश्य निराश हो जाना चाहिए कौन? जहानारा? क्या तुम सच कहती हो? हाँ जहां पना, यह सच है क्यूंकि आपका अकर्मण ने पुत्रदारा भाग गया और नमक हराम दिलेर था क्रूर औरंग से एक से मिल गया आप किला उसके अधिकार में हो गया है लेकिन जहानारा क्या औरंग से क्रूर है? क्या वह अपने बुढ़े बाप की कुछ इज़त ना करेगा? कुत्रवात्सल्यन्या की यह अवस्था की है औरंग सेथ एक नार की विशाच है उसका किया क्या नहीं हो सकता? एक भले कारे को छोड़कर नहीं जहानारा, ऐसा मत कहो हाँ जहानारा, मैं ऐसा ही कहती हूँ जहानारा, तुम मेरी कुछ मदद कर सकती हो? जहाँ पनाह की जो आग्या हो? मेरी तलवार मुझे दे दो जब तक वह मेरे हाथ में रहेगी कोई भी तक्त ताउस न चीन सकेगा हाँ जहाँ पनाह, ऐसा ही होगा जहाँ नारा ने शाह जहाँ की तलवार उसके हाथ में थमाई और एक तरफ को खड़ी हो गई शाह जहाँ ने उठने का प्रयास किया मगर सफल न हुआ वह लड़ खड़ा कर गिरने लगा तो शहजाबी जहाँ नारा ने बाच्शा को पकड़ लिया और तक ताउस के कम्रे की ओर ले चली तक ताउस पर वृत शाह जहाँ पैठा है नकाब डाले जहाँ नारा पांस ही बैठी है कुछ सरदार खड़े हैं नकीब भी खड़ा है शाह जहाँ के इशारा करते ही उसने अपने चिर अभ्यस्त शट कहने के लिए मुझ खोला अभी उसके मुझ से पहला लफ भी न निकला था कि उसका सिर छिटकर दूर जा रहा सब चकित होकर देखने लगे अभी जिराबक्तर से लदा हुआ औरंग से अपनी तलवार को रुमाल से पोँचता हुआ सामने खड़ा हो गया और सलाम करके बोला खुजूर की तबियत नासाज सुनकर मुझ से न रहा गया इसलिए हाजिर हुआ शाह जहां कापते हुए बोला लेकिन बेटा इतनी खुरेजी की क्या जरूरत थी बह देखो बुढ़े नकीब की लाश लोट रही है उफ मुझ से यह नहीं देखा जाता क्या बेटा मुझे भी इतना कहते कहते बेहोश होकर तक से जुग गया औरंग जेब कड़क कर अपने साथियों से बोला हटाओ इस नापात लाश को जहां नारा से अब न रहा गया वह दोड़ कर सुगंदित जल वृत पिता के मूँपर छड़कने लगी यका यक औरंग जेब दहाडा यह कौन है जो मेरे बूढे बाप को पकड़े हुए है शाह जहां के मुसाहिबों को लताडने लगा उन सब बड़े नामा कूल हो देखते नहीं हमारे प्यारे बाप की क्या हालत है और उन्हें अभी भी पलंग पर नहीं लिटाया इसके साथ औरंग सेप और वे सब तख्त की और पढ़ने लगे नहीं यों बढ़ते देख कर जहां नारा फुर्ती से एक हाथ में कटार और दूसरे में शाही मोहर किया हुआ कागस निकाल कर खड़ी हो गई और बोली देखो इस परवाने की मताबिक मैं तुम लोगों को हुक्म देती हूँ कि अपनी अपनी जग़ पर खड़े रहो जब तक मैं दूसरा हुक्म न दूँ सब लोग शाह जहां के लिखे उस कागस की और देखने लगे उसमें लिखा था इस शक्स का सब लोग हुक्म मानो और मेरी तरह इज़द करो सब उसकी अभ्यर्थना के लिए जुग गए स्वैम औरंग जे भी जुग गया और कई प्षण तक सब निस्तब्द रहे अकस्मात औरंग जे तनक कर खड़ा हो गया और कड़कर बोला गिरफ्तार कर लो इस जादूगर्णी को यह सब जूटा फिसाद है हम सिवाश शाह जहां के और किसी को नहीं मानेंगे सब लोग उस औरत की और बढ़े जब उसने यह देखा तब फोरण अपना नकाब उलड़ दिया सब लोगों ने सिर जुका दिया और पीछे हट गए औरंग जेब ने एक बार फिर सिर नीचे कर लिया और बड़ड़ा कर सोर से बुला कौन? जहनारा? तुम यहां कैसे? पलट कर अपने लड़के की तरफ देख कर बोला बेटा, मालूम होता है कि इनका दिमाग कुछ बिगड गया है बरना इस बेशरमी के साथ यहां ना आती तुम्हें इनकी हिपासद करनी चाहिए से पहले की औरंग जेब का बेटा कोई बेदभी करे जहनारा बोली और औरंग जेब के दिमाग को क्या हुआ है जो वह अपने बाप के साथ बेदभी से पेश आया जहनारा के मूँ से इतना निकला ही था कि औरंग जेब के शहजादे ने फूर्ती से उसके हाथ से कटार जपटली और बोला मैं अदब के साथ कहता हूँ कि आप महल में चलें नहीं तो जहनारा से यद देख कर रहना गया वा गिरगिरा कर औरंग जेब से बोली क्यों औरंग जेब तुमको कुछ भी दया नहीं है औरंग जेब ने कहा दया क्यों नहीं है जहनारा जैसे दाराशी को तुम्हारा भाई था वैसा ही मैं भी तो भाई ही था फिर तरफ़तारी क्यों वह तो बाप का तक्थ नहीं लेना चाहता था। उनके हुक्म से सल्तनत का काम जलाता था। तो क्या मैं वह काम नहीं कर सकता। अब बहस बेकार है। आपको चाहिए कि महल में जाएं। जहानारा कातर द्रिष्ट से मूर्चित पिता को देखती हुई, शहजादे की बताई राह से जाने लगी। यमुना के किनारे एक महल में शाह जहां पलंग पर पड़ा है और जहानारा उसके सिरहाने बैठी हुई है। जहानारा से जब औरंग जेव ने पूछा था कि वह कहां रहना चाहती है, तब उसने केवल अपने वृद्ध और हत्भागे पिता के साथ रहना स्विकार किया। और अब वह साधारन दासी के वेश में अपना जीवन अपने अभागे पिता की सेवा में व्यतीत करती है। वे भड़गदा शाही पेशवास अब उसके बदन पर नहीं दिखाई परते। केवल साधे बस्त्र ही उसके प्रशांत मुख की शोभा बढ़ाते हैं। शाही महल में चारों और एक शांती का भास होता है। जहां नारा ने जो कुछ उसके पास था, सब सामान गरीबों को बांट दिया। और अपने बगुमूल्य अलंकार भी पहनना छोड़ दिया। अब वह एक तपस्विनी रिशी कन्यासी हो गई है। बाद बाद पर दासियों को जिड़की नहीं देती। केवल आवश्यक वस्तूओं से अधिक उसके रहने के स्थान में और कुछ नहीं है। वृद्ध शाह जहां ने लेते लेते आँख खोल कर कहा। बेटी अब दवा की कोई जरूरत नहीं है। यादे खुदा ही दवा है। अब तुम इसके लिए कोशिश मत करना। जहां नारा में रो कर कहा। पिता जी जब तक शरीर है तब तक उसकी रक्षा करनी ही चाहिए। शाह जहां कुछ न बोल कर चुपचा पड़े रहे। थोड़ी देर तक जहां नारा बैठी रही। फिर उठी और दवा की शीशियां यमुना के जर्मे फेंगती। थोड़ी देर तक वहीं बैठी बैठी यमुना का मंद प्रवाह देखती रही। सोचती थी कि यमुना का प्रवाह पहले जैसा ही है। मुगल सामराज भी तो वैसा ही है। शाह जहां जीवित हैं लेकिन तख ताउस पर वह नहीं बैठते। जब तक चंद्रमा के किर्ण उसके मुख पर नहीं पड़ी। वह इसी सोच विचार में बैठी रही। शहजादी तपश्विनी हो गई है। उसके हृदय में वह पुराना तेज अब नहीं है। किन्तो एक स्वरगिय तेज से वह कांतिमई हो आई है। उसकी उदारता पहले से भी बढ़ गई। दीन और दुखी के साथ उसकी ऐसी सहानुभूती थी कि लोग उसे मूर्दी मती करुना मानते थे। उसकी इस चाल से पाशान भृदय औरंग जेभी विचलित हुआ। उसकी जो स्वतंतरता छीन ली गई थी फिर मिल गई। पर अब उस स्वतंतरता का उभोग करने के लिए अवकाशी कहा था पिता की सेवा और दुखियों के प्रति सहानुभूती से अवकाशी कहां मिलता था। जिसकी सेवा के लिए सैक्डो दासियां हाथ बांध कर खड़ी रहती थी। वो स्वैम दासी की तरह अपने पिता की सेवा करती हुई अपना जीवन व्यतीत करने लगी। व्रित शाह जहां के इंगित करने पर उसे उठा कर बैठाती और सहारा देकर कभी कभी यमना के तक पर ले जाती और उसका मनुरंजन करती हुई छाया सीपनी रहती। व्रित शाह जहां ने इलो की लीला पूरी की। अब जहां नारा को संसार में कोई काम नहीं है। केवल इधर उधर उसी महल में घूमना भी अच्छा काम नहीं मालूम होता। उसकी पूर्वस्मती उसे और भी सताने लगी। वह बहुत शीन हो गई। बीमार पड़ी। पर दवा कभी न पी। धीरे धीरे उसकी बीमारी बहुत बढ़ी। और उसकी दशा बहुत खराब हो गई। अब औरंग जेब ने सुना। अब उससे भी सहल न हो सका। वह जहानारा को देखने के लिए आया। जहानारा एक पुराने पलंग पर जीन बिछाने पर पड़ी थी। केवल एक धीनी सास चल रही थी। और औरंग जेब ने देखा कि वह जहानारा जिसके बीमार पढ़ने पर शाह जहां भी व्यक्र हो जाता था और सैक्डों हकीम उसे आरोग्य करने के लिए प्रस्तुत रहते थे। वह इस तरह एक कूने में पड़ी है। पाशार भी पिगला और रंग जेब की आँखें आसुओं से भराएं। और वह घुटनों के बल बैठ कया जहानारा के समीब मूर ले जाकर बोला। बेहन कुछ हमारे लिए खुक्म है। जहानारा ने खुली हुई आँखों को आकाश की योर उठा दिया। उस समय उन में से एक सरगीय जोती निकल रही थी। वह वैसे ही देखती रह गई। इस पाठ के लेखक जैशंकर प्रसाथ का जन्म सन 1889 में वारा नसी में हुआ जहां सुंगनी साहु नाम से थी विख्यात हुए। हिंदी के अलावा संस्कृत, उर्दू और पार्शी का गहन अध्यन किया। कहानी, नाटक, उपन्यास, निबंद आधी कई विधाओं में साहित्य स्रजन किया। इनके साहित्य में इतिहास, स्वतंत्रता की चाह, सौंदर और प्रकृती प्रेम के स्वर प्रमुक रूप से मिलते हैं। इनकी प्रमुकृतियां हैं चंद्रगुप्त, सकंद्रगुप्त, धुरुप स्वामिनी, कामायनी, जर्ना, आशू, लहर, कंकाल, तितली, और पुडशकार, गुंडा, जहानारा, आकाश दीप आधी कहानिया। कामायनी को आधुनिक महाकाव्य माना जाता है।